मुईराजधाने दिल्ली के सदबरी छतरपूर इलाके में 1100 पेड काटने वाली जगह पर मंगलवार को दिल्ली सरकार के मंत्रियों निरिक्षन किया बत और फैक्ट फाइंडिंग कमीटी के सदसे के तौर पर मंत्री सौरभ भारद्वाज ने जायजा लिया इसके बाद उन्होंने फैक्ट फाइंडिंग कमीटी की रिपोर्ट सूप्रीम कोड के सामने रखने की बाद गही इसके बाद उन्होंने कहा कि रोट को चौड़ा करने के नाम पर ड्डि-डि-ए द्वारा कथित तौर पर लगभग 1100 पेड काटे गए थे उन्होंने कहा कि जिस रोड पर हम खड़े है ये नया रोड है बता दे कि जंगल के बीच में ये सड़क है मुई सुप्रिम कोड ने यहाँ पर काम करने पर रोक लगाई हुई है इसके बावजूत भी यहाँ काम चल रहा है दिल्ली सेफ शुप सेट की रिपोर्ट तरह दोनों तरफ इसके घने जंगल आपको दिख रहे होंगे जिस रोड से हम आये हैं उस रोड को तो चोडा करने के नाम पे सेंकड़ों पेडों को काटा गया है और मुझे अभी जो गावण वालों ने बताया कि यह रोड जिस पर हम खड़े यह पूरी की पूरी रोड नह ही है इस रोड से उन्होंने सार्क चौक तक जो है इस नई रोड को बनाया और आप देख सकते हो जंगल के बीचो बीच सड़क है यहां जंगल था पहले जंगल था यहां पर पहले पेड़ थे पाका था और देश की सबसे बड़ी आदालत सुप्रीम कोट की रोक लगी हु कि अभी तक यहां पर काम चल रहा है क्यों चल रहा है क्योंकि कितने पेड़ कटे इसका फैसला उन जड़ों और तनों से होगा जो कटे हुए दिखेंगे तो उनको भी उखाड के उनको भी निप्टा दिया जा और उनके ओपर भी मिटी की एक लेर डाल दी जाए इसकी आप लोग यहां पर पहली बार आएं और आप पत्रकारों में से मुझे एक दो ने कह दिया कि मंत्री जी इस सड़क के एक तरफ तो सारे फार्माउस हैं बड़े-बड़े करोड़ पतियों के अरब पतियों के और एक तरफ जंगल था पहली बार में आपको दिग गया तो अगर रोड चोरी करनी थी तो आप फार्माउसों को तोड़ देते रोड चोरी कर देते जैसे हम किसानों की जमीनों को एक्वाइर करके ये सरकार ने और आमीरों के फार्मा इस बना दिये तो सब्सक्राइब कर सकते थे मगर उनके फार्माउसों को नहीं छुआ गया जंगल के अंदर ग्यारा सो पेड़ काट दिये गए एक और मैं आपको बात बताता हूँ यहां पे आस पास के लोग बताते हैं चाया तो आप इंटर्वू ले लिजाएगा LG साब एक बार नहीं कई बार आए हैं क्या करने LG साब यहां बार बार आए हैं यह आप LG साब से पूचनी जगा यहां कर लोग बता रहें LG साब ने खूब चक्टर लगाए हैंip जब एक बार आपको आपके दिगया कि इस रोड को चौरी करने के लिया आप फार्माउसों की जमीन ले सकते हैं पेड़ों को बचा सकते हैं तो LG साहब को यह बात क्यों नहीं समझ में आई यह सवाल LG साहब के लिए दूसरी बात साहरत इस पेड़ काटने से पहले सुप्रीम कोट की पर्मिशन चाहिए थी पेड़ काट दियए फर्वरी के अंदर किसी ने शिकायत कर दी तो फिर पर्मिशन मांग़ने सुप्रीम कोट में वह यह कहके की पेड़ बी काटे जाने हैं हमें पर्मिशन देख或 Lacan को देखी करे और यह कहा क्या और कोई तरीका भी है च KP करने का पेडू को बिना काते अप सोचिए सुप्रिम को वा बेटा है उनके दिमाग में भात है कि कि किसी और तरीके से teacher मगर वह तरीका ना सोचके जंगलों को काटा गया और मैं समझता हूं छो content और फार्माउस मालिकों को करोर उपे का फाइदा पहुचाया गया और इसके अंदर बड़ी गड़बडी की आशंका साफ साफ नजर आ रही है साफ साफ उन फार्माउस को डबल फाइदा हो गया क्योंकि अब उनके सामने की रोड जो इतनी चोटी सी रोड थी उसको आपने है इतनी चोड़ी रोड बना दी तो उनको तो आपने उनकी तो कीमतों के अंदर इजाफा हो गए जो यहां लोकल बता रहे हैं कि एक फार्माउस अगर वह एक रुपे का था तो अब वह पांच रुपे का हो गया उस रोड की चोड़ी होने के बाद झाल